Good evening friends, my name is Raj and you are watching your favourite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट है इकतीस जैन 2023। आज हम लोग जिन स्टॉक्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करेंगे कैमलिन फाइन, जहां पे अगेन मेरे सारे सब्सक्राइबर प्रॉफिट में gmm Faudler जरूर मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल देखते रहिए। united spirits जो मैं आपको हमेशा डिसिप्लिन की बात करता हूं, और अगर लास्ट तीन चार महीने में आपने वीडियो देखा होगा 950 का लेवल के ऊपर मैंने 1000 जाएगा करके ये रेजिस्टेंस जोन पे भी नहीं डाला था। 950 एंड हाईएस्ट 951 और उसके बाद जो रिवर्सल हुआ एग्जैक्टली सपोर्ट वन पे आपको आज के डेट पे मिल रहा है। इसके लिए आपको हमेशा बोलता हूं भाई, मार्क 52 वीक हाइज पे अगर कोई भी शेयर उसे बाई करने की गलती मत कीजिए। अगर आप करेंगे या तो लंबा वेट करेंगे या तो फिर आपको लॉस में ही निकलना पड़ेगा। ये चीज़ हमेशा याद रखिए जब तक उस पर एक अच्छा खासा करेक्शन नहीं आता। united spirits अगेन एक एग्जाम्पल है, 950 से आप देखिए आज के लेवल पे ये कहाँ है। तो इसके लिए आपको हमेशा बोलता हूँ वीडियो रेगुलरली देखते रहिए। रेगुलर वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगा जो आपको स्टॉक एनालिसिस करने में काफी मदद करेगा। साथ में कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। बट उसके लिए बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल मत भूलिए। मेरे चैनल की यूएसपी है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी है कि मैं यहाँ पे हर महीने आप लोगों के लिए मंथली प्रीव्यू भी अपडेटेड कराता हूँ। अब बात करेंगे कैमलिन फाइन कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। Camlin fine last time video बनाया था 23 दिसंबर 2022, 136.10 की closing, support 100, support 2 125, support 3 150, resistance 1 150, resistance 2 175, resistance 3 200। Camlin fine आज के डेट पे इकतीस जैन 2023 200 डे ईएमए के ऊपर है। सेम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, 100 पे पहला सपोर्ट, 125 पे दूसरा सपोर्ट, 150 support 3 and resistance 1, 175 resistance 2 और 170 सॉरी 200 है इसका रेजिस्टेंस 3। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 174.70 है, लोएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 134.60 है। कैमलिन फाइन अगर आप देखेंगे 175 तक का इसने रेजिस्टेंस 2 तक ऑलमोस्ट टच किया एंड वापस उसने रिवर्सल लिया। इसके लिए आपको हमेशा बोलता हूँ सपोर्ट रेजिस्टेंस का ख्याल रखो, 10 में से आपके 8 ट्रेड डेफिनेटली पॉजिटिव होंगे। बात करेंगे gmm Faudler company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। gmm Faudler अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस का ख्याल रख रहे हैं तो आपने इस पर बहुत बार और बहुत अच्छे पैसे कमाए रहेंगे। gmm Faudler last time 23 दिसंबर 2022 क्लोजिंग था 1490.70, थाउजेंड पे पहला सपोर्ट दिया था, 1250 पे दूसरा सपोर्ट दिया था, 1500 का आपको मैंने बताया था बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। सपोर्ट 3 एंड रेजिस्टेंस 1 था, 1750 रेजिस्टेंस 2, 2000 रेजिस्टेंस 3। gmm Faudler आज के रेट पे सेम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है। 31 जैन 2023 1642.75 ऑन 200 डे ईएमए पे है, 1000 पे पहला सपोर्ट, 1250 दूसरा सपोर्ट, 1500 तीसरा सपोर्ट, 1750 रेजिस्टेंस 1, 2000 रेजिस्टेंस 2, 2000 के ऊपर एक महीने में तो नहीं जाने का चांस है, तो ब्लैंक छोड़ा है मैंने। 1663 है इसका हाईएस्ट इस बार का, 1487 है इसका लोएस्ट इस महीने का। 1500 का लेवल 2000 के लेवल तक ये मेरा गया था। अगर आपने लास्ट महीने का देखा रहता, वहाँ पे 2000 का लेवल मेरा रेजिस्टेंस 3 के पास था, आई थिंक 2050 समथिंग था एंड 1500 ही था सपोर्ट 1। आपको इसने पूरा अच्छा सा प्रॉफिट दिया। अगर आपने बुक किया रहता, आज इस पर आप बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। जो मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो भी आपको सपोर्ट जोन पर बाई करना है, और अगर आप शॉर्ट टाइम ट्रेडर हैं तो डेफिनेटली आपको सपोर्ट जोन पर बाई करना है, रेजिस्टेंस से नीचे आते ही सेल करना है, सपोर्ट पे आने तक का वेट करना है। मार्केट में आप भी ट्रेडिंग कर रहे हैं और आपने एक चीज़ नोट की होगी बट आप उसे मानते नहीं हैं कि भाई शेयर्स में करेक्शन आता है, आपको या मेरे को बोल के नहीं आने वाला है। जो शेयर कितना भी ऊपर जाए आपको वो वापस सपोर्ट जोन पे ज़रूर आएगा। आज नहीं आएगा, एक महीने में आएगा, तीन महीने में आएगा, एक साल में आएगा, बट आएगा ज़रूर। ये आप लोग भी जानते हैं, बट आप लोग उसे फॉलो नहीं करते हैं। मैं इसके लिए आपको हमेशा बोलता हूँ, शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं, डिसिप्लिन फॉलो कीजिए। दस में से आठ ट्रेड आप हंड्रेड परसेंट अचीव कर सकते हैं, कोई मुश्किल बात नहीं है। प्रॉब्लम यह है कि लोग यहाँ पे डर या लालच में ट्रेड करते हैं, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर आप लालच या क्या बोलते हैं डर में ट्रेड करेंगे आप कभी भी चार्ट नहीं देखेंगे, और अगर आप चार्ट नहीं देख के ट्रेड कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट लेना मुश्किल लगेगा, मुश्किल होगा भी। बहुत सारे लोग इसके लिए ही यहाँ पे क्या बोलते हैं लॉस करते हैं, क्योंकि वो चार्ट्स देखते नहीं है। अगर किसी ने बोला कि भाई ये स्टॉक बढ़ने वाला है तो ले लेते हैं। न्यूज़ बेस्ड शेयर्स हमेशा, अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, बहुत ऐसे स्टॉक्स में मैंने आपको एग्जांपल दिए हैं जो न्यूज़ में आते हैं, या तो उसमें बहुत अच्छा आपको मूवमेंट मिलेगा या तो उतना ही नीचे वो स्पीड से आएगा। तो हमेशा याद रखना, न्यूज़ बेस्ड जो स्टॉक्स हैं उन्हें थोड़ा अवॉइड कीजिए और एनालिसिस कीजिए, चालीस पचास कंपनियों पे रिसर्च कीजिए, उन पचास का ही आपको मतलब चालीस पचास या बीस बीट स्टॉक्स आप फाइंड कीजिए और उस भी, उन बीस का आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस आंख बंद करके पता होना चाहिए कि भाई ये अगर ये स्टॉक मैं ले रहा हूँ तो इसका ये सपोर्ट है, यहीं पे आने से मैं लूँगा, रेजिस्टेंस ये है, यहीं पे आने से मैं बेच दूंगा, अगर इससे नीचे आएगा सपोर्ट पे जब आएगा मैं तब फिर से बाई करूंगा। बात करेंगे united spirits कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। united spirits मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था, तेईस दिसंबर 2022 क्लोजिंग था, 874.25, सपोर्ट 1 750, सपोर्ट 2 800, सपोर्ट 3 850, रेजिस्टेंस 1 900, रेजिस्टेंस 2 950, रेजिस्टेंस 3 ब्लैंक छोड़ा था मैंने। पिछले महीने भी मैंने ब्लैंक छोड़ा था, 950 तक उसने फिफ्टी टू वीक हाइज बनाए और वापस उसने रिवर्सल लिया था। इसके लिए आपको हमेशा, जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया और काफ़ी वीडियोस में आपको बताता हूँ, फिफ्टी टू वीक हाइज के पास कोई भी स्टॉक है उसे बाई करने की गलती मत कीजिए। सोचो जिस, जिन लोगों ने इसे नौ सौ चालीस पचास पे बाई कर लिया वो तो या तो लॉस पे निकल चुके होंगे या तो उन्हें थोड़ा वेट करना पड़ेगा।
united spirits आज के रेट पे 200 डे ईएमए के नीचे चल रहा है। 768.65 की क्लोजिंग 700 पे पहला सपोर्ट 735 पे दूसरा सपोर्ट 770 पे तीसरा सपोर्ट 800 है रेजिस्टेंस 1 830 है रेजिस्टेंस 2 860 है इसका रेजिस्टेंस 3 हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 892 रुपीज़ है और लोएस्ट है इसका 738.80 तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके अगर वो लोग स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं या फिर सोच रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं आप ऐसा ज़रूर करेंगे। Thank you so much, have a nice day.